दोस्तो टीवी पर कई ऐसे सीरियल और कई ऐसी टीवी जोडिया हैं जो काफी समय से दर्शकों की दिलों पर राज कर रही हैं नाइरा कार्ती, रमन और इशिता की तरही कई जोडियों को दर्शक आज भी बहुत पसंद करते हैं लेकिन आज हम आपको ऐसी जोडियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो लॉंच होते ही फैंस के दिलों में अपनी जगह बनाने में कामयाब हुई थी ना सिर्फ इन जोडियों ने बल्कि इनके सीरियल को भी दर्शकों ने बेद पसंद किया था तो चलिए दोस्तों जानते हैं ये जोडियों के बारे में फिफ्ट नमबर पे है पिया और अंश स्टार प्लस के सूपर नैच्रल सीरियल नजर की फ्रेश जोडि को भी दर्शक का काफी प्यार मिल रहा है ना सिर्फ भारत में बलकि विदेशों में भी इस सीरियल को काफी पसंद किया जा रहा है लॉंच होने के साथ से ही पिया और अंश की जोडि फैंस के दिलों में राज कर रही है आपको बता दे की नियती फटनानी और हर्ष राजपूत सीरियल में मुख्य किरदा निभा रहे है और इनकी जोडि को दर्शक काफी जदा प्यार भी दे रहे है टिक्स नमबर पे है जारा और कबीर जी टीवी का सीरियल इक्षु सुभान अल्ला टी आर पी में भी काफी अच्छा कर रहा है सीरियल में जारा और कबीर की जोडि दर्शकों के दिलों में बस चुकी है बता दे कि सीरियल में जारा का किरदार ईशा सिंग जबकि कबीर का किरदार अनन्दा खान निभा रहे हैं सेवन्थ नमबर पे है अनुराग और प्रेड़ना एकता कपूर के शोकर सोटी जिन्दगी की ये जोड़ी भी लाँच होने के बाद से ही दर्शकों का दिल जीत रही है सीरियल में अनुराग का किरदार पार्थ सम्थान जबकि प्रेड़ना का किरदार अरिका फर्नांडेस निभा रही है एट नमबर पे है गौरी और राज स्टार प्लस के सीरियल कयामत की राद की जोड़ी को दर्शकों ने काफी पसंद किया था लाँच होने के बाद से ही गौरी और राज की जोड़ी फैंस के दिलों में बस गई थी हालाकि सीरियल अब आफ एर हो चुका है बता दे की सीरियल में गौरी का किरदार करिश्मा तन्ना ने जबकि राज का किरदार अभी नेता विवेक दहित्ते ने निभाया था नाइंट नमबर पे हैं माहिर और बेला सुर्भी जोती और पालवे पुरी की फ्रेश जोड़ी ने लाँच होने के साथ ही फैंस के दिलों में अपनी जगा बनाने में सफल रही थी सीरियल नागिन 3 को ना सिर्फ लोगों का भरपूर प्यार मिल रहा है बलकि माहिर और बेला की जोड़ी को भी लोगों ने सर आँखों पर बिठाया है तो दोस्तों इन पांचों कपल में से आपको कौन सा कपल सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताईएगा और साथी और बेलसी वीडियो के लिए हमारी वीडियो को लाइक शियो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले